खबर रायबरेली से है, जहां एम्स अस्पताल में समाजसेवी के सहयोग से पहला देहदान किया गया, जहां क्षेत्र के ही छिहत्तर वर्षीय व्यक्ति का देहदान कर समाज के लिए मिसाल पेश की गई है। मृतक की दो बेटियां हैं, पत्नी एम्स के एसोसिएट प्रोफेसर है, जिन्होंने कहा कि इस दान से डॉक्टरी की पढ़ाई करने वाले बच्चों को मदद मिलेगी। आइए आपको सुनाते हैं इस बारे में क्या जानकारी दी गई है।
मैं मनोज सेंगर हूँ। युग दधीचि देहदान अभियान जो कि हमने वर्ष 2003 में संचालित किया था, उसका मैं संयोजक और अध्यक्ष हूँ। हम लोगों ने एक अभियान चलाया हुआ है जिसके अंतर्गत लोगों को हम देहदान के लिए प्रेरित करते हैं। अब तक बत्तीस सौ अधिक व्यक्तियों ने अपने संकल्प पत्र भरकर हमें यहाँ पर कानपुर महानगर और प्रदेश के अन्य स्थानों से दिए हुए हैं। अब तक 240 मृत शरीर हम प्रदेश के विभिन्न चिकित्सा महाविद्यालयों को दान करा चुके हैं। ये दो सौ इकतालीसवां शरीर है जो कि हम एम्स रायबरेली के लिए लेकर आए हैं। ये छिहत्तर वर्षीय श्री रूप नारायण मेहरोत्रा जी हैं जो कि आर्यनगर कानपुर के निवासी थे। कल सायंकाल इनका निधन हुआ था। इनकी तीनों बेटियों पूजा, रोली और आरती, साथ ही इनकी धर्मपत्नी अन्नपूर्णा जी ने हमें सायंकाल सूचना दी। हमने एम्स से संपर्क करके इनकी एम्बुलेंस की व्यवस्था की और आज दोपहर हम इनका मृत शरीर लेकर सम्मान के साथ एम्स रायबरेली पहुँचे हुए हैं और यहाँ पर हमने ये दान कराया हुआ है। एम्स रायबरेली को ये किसी संस्था के माध्यम से पहला देहदान कराया गया है और रायबरेली के संकल्प पत्र की अगर हम बात करें तो चौदह व्यक्तियों ने अपने संकल्प पत्र देहदान के लिए भरकर यहाँ पर हम सबको दिए हुए हैं और इस माध्यम से अब रायबरेली जनपद में भी देहदान का अभियान अपनी गति पकड़ रहा है।
सब क्या परिचय है आपका?
मैं doctor Kailash Balkund associate professor हूँ शरीर रचना विभाग में एम्स रायबरेली में। तो हमें आज देहदान के ज़रिए एक बॉडी मिली हुई है। तो देह प्राप्त हुआ है, वो 76 ईयर ओल्ड वृद्ध है जो कानपुर से है। ये बॉडी हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि यहाँ छात्रों को प्रशिक्षण के लिए मनुष्य की शरीर की आवश्यकता होती है। उस हिसाब से हमें अभी ये प्राप्त हुई है और ये बुज़ुर्ग होते हुए हम इस पर जब प्रोसीजर करेंगे तो उससे प्रिजर्व, बॉडी प्रिजर्व हो जाएगी और इसके सारे अवयव हमें प्रशिक्षण के काम आएंगे। बस।
जो बच्चे हैं, क्या 76 ईयर ओल्ड जो बुजुर्ग हैं, क्या इनके सारे ऑर्गन फिट हैं? बच्चों को जो प्रशिक्षित होंगे बच्चे, क्या उनको इससे लाभ मिलेगा?
एमबीबीएस के छात्रों के प्रशिक्षण के लिए जैसे शरीर की आवश्यकता होती है उस हिसाब से शरीर परफेक्ट है और हम इस पे जो फॉर्मेलिन से प्रिजर्व करेंगे उससे सारे अवयव जैसे है वैसे ही प्रिजर्व रहेंगे और उस पर फिर इन छात्रों की प्रशिक्षण होगा।